नमस्कार, इन दिनों बाबा रामदेव की कुछ फोटोज और वीडियो सोसियल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इन फोटोज में जो सक्स नजर आ रहा है वह हू बहू बाबा रामदेव की तरह दिखता है लेकिन फोटोज की सचाई वह नहीं जो देखने पर नजर आती है फोटो में नजर आने वाले बाबा रामदेव नहीं तो कौन है यह सक्स क्या है फोटोज की सचाई आईए जानते है फोटो में जो नजर आने वाला सक्स है उसका नाम है संजई तलवार संजई दिली में DTC बस ड्राइवर रह चुके है वह दिली में ही रहता है संजई ने एक इंटर्यू में बताया कि साल 2004 में एक TV चैनल की टीम नहरू विहार में किसी काम से आई थी मुझे देखते ही उनके मुँख से निकल गया अरे आप तो बाबा रामदेव लगते हैं बस उसके बाद मैंने उन ही की तरह अपने आपको और भी डालने की कोशिस सुरू कर दी उन्होंने यह भी बताया कि उनकी बाई आँख फड़कने से उन्हें काफी आलोचनाये जेलनी पड़ी जिसके बाद उन्होंने बस ड्राइविंग करना छोड़ दी उनका कहना है कि वे इन आलोचनायों से निरास नहीं बलकि खूस है क्यूंकि अब वे बाबा रामदेव के डूपलिकेट के रूप में फेमस हो रहे है इसे वो भागय की बात ही मानते है वे कहते हैं कि उन्हे हिंदी बोलनी आती है लेकिन वे अक्सर पंजाबी में ही बात करते है संजई तलवार एक एड फिल्म में भी काम कर चुके है इसके अलावा संजई बाबा रामदेव पर बनी एक कोमेडी फिल्म में भी काम कर चुके है इस फिल्म को अनिल गोयल ने डाइरेक्ट किया था जिसमें एक्ट्रेस सोफिया हयात उनके साथ थी संजई एक डोक्योमेंटरी फिल्म में भी लिड रोल कर चुके है कौन है संजई तलवार आईए वाब जानते है संजई मुलत हब पंजब के लुधियाना के रहने वाले है संजई बताते है कि उनकी इच्छा फिल्मों में काम करने की थी लेकिन खुद को जब भी सिसे में देखते थे तो उन्हें लगता था कि वे हिरो की सकलक के लायक नहीं है उनका कहना है कि वे पूरी तरह वेजिटेरियन है दाल चावल, कटी, हरी सबजिया आधी उनका मन पसंद भोजन है संजई सुबह पांच बजे उठ जाते है और आधे घंटे रोजाना योगा करते है बाबा जैसी आवाज निकलने के लिए संजई बाबा की सीडी देखकर उनकी आवाज निकलते है संजई ने बताया है कि वे साल 2008 में बाबा रामदेव से मिल चुके है वो मेरी सकलक को देखकर हेरन हो गए और मुझे गले लगा लिया वे कहते है कि बाबा जैसा दिखने पर कई बार लोग दोखा खा जाते है और देखते ही बड़े बुढ़े सब लोग पेर चुने लगते है आए देखते हैं संजई तलवार की कुछ यादगार फोटोस सोफिया हयात के साथ संजई तलवार सोफ्या हयात के साथ संजई एक कॉमेडी फिल्म में काम कर चुके है इस कॉमेडी फिल्म को अनिल गोयल ने डायरेक्ट किया था संजई रोजाना योगा वियास करते है वे लोगसभा चुनाव के दोरान पीम मोदी के हम सकल के भी साथ नजर आ चुके है संजई एड फिल्म में भी काम कर चुके है कई बार लोग संजई को बाबा रामदेव समझ कर दोखा खा जाते है लोगों से संजई को काफी मान सन्मन मिलता है संजई पहले बर्स ड्राइवर का काम करते थे संजई एक प्रोग्राम के 5000 रुपिये लेते है कई बार बड़े बुठे लोग दोखे में संजई को बाबा रामदेव समझ कर पेर छुने लगते है दोस्तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिए, कॉमेंट भी करे इसे और वीडियो के लिए यह चैनल सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद